Hello guys, GS4 Competition में आपका स्वागत है और आज हमारा सबसे महत्पून टॉपिक George Barlow as a Governor General के रूप में है Guys, it's a very very most important topic for the examination point of view अगर आप UPSC के तियारी कर रहे हैं या उत्तर प्रदेश Public Service Commission या State Public Service Commission के तियारी कर रहे हैं या SAC के तियारी कर रहे हैं या कोई भी one day examination दे रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्पून है George Barlow Guys, it's a very very most important topic for the examination point of view इतिहास का सबसे महत्पून Governor General में से एक Guys, अगर इनका पूरा नाम की बात करें तो इनका नाम था George Hillaro Barlow First Barnet इनका ये पूरा नाम था मेरे दोस्तों अगर बात करें तो ये George Barlow लॉट कानवलिस के बाद ऐसे कारेवाहक गवर्णर जनल के रूप में यहां पर भारत आए थे 1805 में जब लॉट कानवलिस के मृत्पू हो गए तो मृत्पू के बाद है गाइस ये George Barlow 1805 से लेकर 1807 तक ऐसे गवर्णर जनल के रूप में इन्होंने कारे किया था अगर इसके बात करें तो इसके टाइम पेड की सबसे महत्पून घटना थी वेल लॉर म्यूटिनी यानि 1806 में वेल लॉर का विद्रो इन्हीं के समय में हुआ था नोट कर लिजे इस वेल वेल लॉर का विद्रो जिसमें भातिस एनिकों ने अंग्रेजी अधिकारियों को मा डाला था और अंग्रेजों के खिलाफ विद्रो किया था सासत में इसी जौज बार्लो का टाइम पिरेड है जिसके समय में दास वेपार पर प्रतिबन लगा दिया गया था या दास वेपार को समाप्त कर दिया था 1807 में गाइस दो कोशन यहाँ पर आपके एक्जाम में सीधे सीधे आता है पहला कहेगा किस गवर्नर्ट जनल के समय में वेलोर का सिपाही विद्र हुआ था आंसर इस जौज बार्लो 1806 दूसरा कोशन पूछता है किस गवर्नर्ट जनल के टाइम पिरेड में दास वेपार को समाप्त कर दिया था आंसर इस जौज बार्लो आई होप गाईस यह वीडियो आपको बहुत पसंद आ रहा हो गाईस यह वीडियो खास तोड़ से UPSC UPSC या बिहार PSC या MPPSC या आप कोई साभी कोई साभी एक्जाम दे रहे हो चाहे वो रेलवे हो चाहे आपका SSC हो या कोई भी एक्जाम दे रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वन है गाईस एक एक Governor General की Biography आपको मिल रही है I hope कि आपको बहुत पसंद आ रहा हो गाईस लाइक जरू करें Share जरू करें Thank you and take care